देखिए, ये जो घमंडी अलायंस है, उनके नेता और उनके साथी दल के नेता, इनका एक माइंडसेट तय है कि जो करोड़ों करोड़ों राम भक्तों की जो श्रद्धा है, आस्था है, उनकी भावनाओं को आहत करे, भगवान राम के प्रति अभद्रवाणी का प्रयोग करते हुए मन गढ़न बेहुदी बातें कहें। क्या तर्क है? क्या वाल्मीकि रामायण में आया है या तुलसीदास ने लिखा रामचरितमानस में आया? कहाँ आया है? कौन सा प्रमाण है? कम से कम ये तो सोचते कि भगवान राम को मांसाहारी बताने के पहले जब तुम्हारे घर में कोई पूजा विधि विधान होता है, धार्मिक अनुष्ठान होता है, तो मांसाहार करने वाला व्यक्ति उस दिन नहीं करता। मंदिर में भी जाना है और तो मांसाहार किया है तो व्यक्ति विशेष टाल देता है मंदिर जाना। क्या ये भी वो भूल गए? इस उनके इस बयान से देश के करोड़ों करोड़ों साधु संतों को, महंतों को, उनकी आत्मा को, दिल को क्या लगा होगा? बार बार हिंदू धर्म का मजाक उड़ाओ और इस कारण मजाक उड़ाओ कि हिंदू धर्म सहिष्णु है। क्या हो गया इन्हें? शरद पवार की चुप्पी, दूसरी ओर उद्धव ठाकरे की चुप्पी। खैर उद्धव ठाकरे तो अब वो पुराना वाला रहा ही नहीं उनका कोई। मातोश्री दो बन गया, अब तीन कब बनेगा उसकी उनको पड़ी है। परिवार को कैसे राजनीति में सेट करे उस बात की उनको पड़ी है। उनकी ये मोडस ऑपरेंडी है, ये सोची समझी उनकी राजनीति है, उनका ये षड्यंत्र है, उनकी ओछी राजनीति करने का तरीका है। बार बार हिंदू धर्म, हिंदू समाज का मजाक उड़ाओ, उनकी भावनाओं को आहत करो और वह आहत करते समय किसी एक संप्रदाय को खुश करो। ये वोट जुटाने की राजनीति में तुम हिंदू धर्म का मजाक नहीं उड़ा सकते। उनके खिलाफ तो एफ I R दर्ज होगा, एफ I R भी दर्ज होगा, उनसे माफी भी मंगवाएंगे। और ये बात सुनिश्चित और स्पष्ट हो गई है कि चाहे वो शरद पवार हो, राहुल गांधी हो, उद्धव ठाकरे हो, बाईस जनवरी को जो राम मंदिर भव्य और दिव्य बनने जा रहा है आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, यह बात इन घमंडी अलायंस को रास नहीं आई। संघ के बारे में क्या जानते हैं आव्हाड? कभी संघ की किसी शाखा में गए हैं? संघ की परिभाषा जानते हैं? संघ के जो स्वयंसेवक है किस प्रकार से त्याग समर्पित जीवन जीते हैं, मां भारती के लिए जीते हैं, ये उनको पता है? क्या पता है संघ के बारे में?
केवल अपनी राजनीतिक दुकान चलाने के लिए कुछ भी बोलोगे। संघ को समझने के लिए अवार्ड को सौ जन्म लेने होंगे, उसके बाद संघ क्या होता है, त्याग और समर्पण का भाव क्या होता है, वो उन्हें ध्यान में आएगा। सुर्खियों में रहना और सुर्खियों में रहते समय किसी एक संप्रदाय को खुश करना, ये उनकी ओछी राजनीति।